Hello guys, welcome back to your YouTube channel SKM study. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा। तो ये साहित्यिक हिंदी के लिए ध्यान देना, मैं पहले बता दे रहा हूं, ये जो आपका पेपर है सर जी, ये साहित्यिक हिंदी वालों के लिए है। साहित्यिक हिंदी जो होते हैं, कला वाले बच्चे, उनके लिए पेपर है ये। आने वाला 24 फरवरी के दिन का साहित्यिक हिंदी का पेपर है। तो ये पेपर साहित्यिक हिंदी वाले बच्चे पूरा तैयार कर लेंगे, संपूर्ण रूप से तैयार कर लेंगे और साहित्यिक हिंदी की हम बेहतरीन तैयारी आपके लिए कराएंगे, आप बिल्कुल भी परेशान मत होना। पूरा हिंदी की साइंस और आर्ट दोनों की तैयारी करवाएंगे। तो ये भाई साहब साइंस वाले ना देखें कृपया, ये आर्ट वालों बच्चों के लिए है। साहित्यिक हिंदी का आने वाला बोर्ड में पेपर है, तैयार कर लेना भाई साहब। हर एक नंबर ही आपको वहां पे स्कोर कराएगा। देन आपको पूरी तैयारी बेहतरीन तरीके से करना है ताकि आप अच्छे नंबर पा पाएं। आज से हम साहित्यिक हिंदी वालों का डिस्कशन को शुरू करेंगे, एक पेपर लेकर शुरू करेंगे। ये जो पेपर है सर, ये UP Board के द्वारा जारी किया गया पेपर है, ठीक है ना, साहित्यिक हिंदी का। आप देखेंगे जो पिछले साल का मॉडल पेपर था UP Board ने जारी किया था और वो लेटेस्ट पैटर्न पर ही था। तो देन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है यार, जो पिछले साल का पैटर्न था वही इस बार भी होने वाला है। तो कोई बदलाव नहीं हुआ है पैटर्न में इस बार, इसलिए हम लोग अगर पिछले साल का भी पढ़ेंगे तब भी हमारे लिए प्रॉफिटेबल है और इस साल का पढ़ेंगे तब भी है। मतलब आप पिछले तीन सालों का पढ़ लीजिए, उतने में आपका काम हो जाएगा। इसीलिए मैं आपको एक बैच ला रहा हूं यार। वो बैच क्या है उसकी जानकारी कल शाम को सात बजे मिलेगी। आप लोग जुड़िएगा जरूर। Art and science, art and science दोनों का बैच आ रहा है, सेपरेटेड बैच आ रहा है। अगर आप लोग इसमें ज्वाइन करते हैं तो पाँच सौ पाँच सौ नंबर की सर हम बिल्कुल आपसे भरोसे के साथ सर जी गारंटी लेते हैं कि आपको पास करवाएंगे। वो बैच आपके लिए है और मैं चाहता हूं कि जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी छात्र छात्राएं हैं, कला के हों, आर्ट के हों, वो बैच जरूर ज्वाइन करें। बहुत ही एक मिनिमम का कॉस्ट के साथ वहां पे मैं पढ़ाऊंगा, वहां पे मैं लाइव क्लास लेकर पढ़ाऊंगा, आप परेशान मत होइएगा। आने वाले जो दिनों में रहेगा आपका एक टाइमिंग के साथ हम वहां पे कोर्स को कंप्लीट करवाने वाले हूँ, वो चाहे आपके आर्ट के हो या फिर साइंस के, दोनों बच्चों के लिए रहेगा। और मैं चाहता हूं कि हर एक बच्चा वो ज्वाइन करे। और मैं सर प्रॉमिस करता हूं आपसे कि वहां से जो पेपर, देखिए सर, चाहे हिंदी हो इंग्लिश हो, जितने मैं पेपर दूंगा, ज्यादा नहीं पेपर दूंगा भाई, दस से पंद्रह पेपर में मैं पूरा फंसा दूंगा। शायद वो कहीं ना बोर्ड में आ जाए तो वही वाला पेपर मिल जाए तो, तो देन इसके लिए आपको भाई साहब जुड़ना है उस बैच से, मजा आएगा सर। बहुत ही मिनिमम मिनिमम प्राइस है, कभी सोचे भी नहीं होंगे उस प्राइस पे आपको हम ले आ रहे हैं वहां पे, क्योंकि वहां पे मैं अपना खुद एफर्ट डालूंगा, पढ़ाऊंगा आपको लाइव आकर एक टाइमिंग के साथ। वो टाइमिंग जब आप फ्री रहेंगे, वो टाइमिंग जब आपके पास टाइम रहेगा पढ़ने के लिए तो उस टाइमिंग पर मैं पढ़ाऊँगा और मैं चाहता हूँ कि आप सभी बच्चे उससे ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है ना? तो ये रहा आल्ट का, आज हम लोग इसका डिस्कशन करेंगे, फिर कल से सर हम इस पे काम करना शुरू कर देंगे। आल्ट की जो भी क्लासेस है हिंदी की वो सारी देंगे, ठीक है ना? तो चलिए देख लेते हैं कि किस प्रकार पेपर पैटर्न आपका साहित्यिक हिंदी का आएगा, कैसे आ रहा है और कैसे हमें स्कोर करना है नंबर। आज हम लोग लो, लोग देख लेंगे, फिर इसको हम लोग प्रॉपर क्या करेंगे सर, सॉल्व करेंगे। ये तो सब कोई को पता है कि भैया जो हमारा पेपर होता है सर जी वो तीन घंटे पंद्रह मिनट का होता है, सौ नंबर का पूर्णांक रहेगा, सत्तर नंबर सॉरी सौ नंबर का रहेगा। अब ये मत सोचिए कि सर सत्तर नंबर, सत्तर नंबर का नहीं रहेगा, क्योंकि बाकी तीस नंबर आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ज्योग्राफी कुछ ऐसे होते हैं जिसमें आपको मिलते हैं प्रैक्टिकल में, इसमें प्रैक्टिकल नहीं होता, इसलिए इसमें आपको पूरा पूरा नंबर करना है। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के निर्धारित है और इस प्रश्न पत्र में दो खंड है, दोनों खंडों के सभी प्रश्नों का उत्तर देना क्या रहेगा, आवश्यक रहेगा। यहाँ पे आपका सबसे पहला है आपका क्या है सर जी, खंड क है। खंड क में आप देखेंगे प्रश्न नंबर एक है जो बहुविकल्पी है। ये सारे क्वेश्चन का जितने भी क्वेश्चन है सब कुछ आपको मिल जाएगा सोल्यूशन, पूरे प्रश्नों का सोल्यूशन। सबसे पहले आज पेपर को हम लोग देख लेते हैं और इसको आप सॉल्व करिएगा, नहीं तो मैं आपको सॉल्व कराऊँगा, बट मैं चाहता हूं कि आर्ट वाले जितने बच्चे हैं उनकी एक डिमांड होनी चाहिए, तभी मजा आएगा सर सॉल्व करने में, नहीं। चलिए सर यहाँ पे है उक्त व्यक्ति प्रकरण के रचनाकार हैं गोकुलनाथ धा नाथ, दामोदर शर्मा, नाभादास या मुंशी सदा शुक्ला। उसके बाद है भारतेंदु युग की पत्रिका है सर, कई वसंत सुधा, मर्यादा, सरस्वती हंस, और देखेंगे तो ये पेपर में छपा हुआ है। अगला है हिंदी गद्य के साहित्य का द्वितीय उत्थान का प्रारंभ हुआ था 1918 में, 1936 में, 1919 में, 1938 में। फिर यहाँ पे सेवा सदन के रचनाकार हैं जैनेन्द्र कुमार, प्रेमचंद्र, अज्ञेय, हरिकृष्ण प्रेमी। उसके बाद है यहाँ पे आपका अंगा वाला क्या बोल रहा है, ध्यान देना यहाँ पे, हिंदी का प्रथम आधुनिक कहानी होने का श्रेय दिया जाता है इंशाअल्लाह खां को, किशोरी लाल गोस्वामी को, रामचंद्र शुक्ल को या विष्णु प्रभाकर को। उसके बाद है यहाँ पे प्रश्न नंबर दो, आदिकाल का ग्रंथ नहीं है, कीर्तिलता, विसल देवरासु, पद्मावत या आलखंड। उसके बाद यहाँ पे खबाला, अष्टछाप के कवियों का संबंध है, अष्टछाप के कवियों का संबंध है भक्तिकाल की किस शाखा से अष्टछाप के कवियों का सर संबंध है? ठीक है, राम भक्ति शाखा से, ज्ञानाश्रयी शाखा से, प्रेमाश्रयी शाखा से, कृष्ण भक्ति शाखा से। उसके बाद यहाँ पे श्रृंगार और वात्सल रस के अमर कवि हैं केशवदास, कबीरदास, सूरदास या कविवर बिहारी। क्या है सर जी? कविवर बिहारी। उसके बाद है यहाँ पे आपका घ का चाँद का मुँह टेढ़ा रचना की विधा है, काव्य, निबंध, उपन्यास या फिर कहानी। उसके बाद है कबीर वाणी के डिक्टेटर हैं, इस मतलब कबीर वाणी के डिक्टेटर हैं, जो कथन है किसका था कहना? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का, जयशंकर प्रसाद का, रामचंद्र शुक्ल का या नंद दुलारे वाजपेयी का। उसके बाद है यहाँ पे निम्नलिखित गद्यांश का संदर्भ देते हुए किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। दस नंबर का है, कैसे है यहाँ पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे है आपका जंगल में जिस प्रकार अनेक लता वृक्ष और वनस्पति अपने अदम्य भाव से उठते हुए पारस्परिक सम्मिलन से अविरोधी स्थिति प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार राष्ट्रीय जन अपनी संस्कृति के द्वारा एक दूसरे के साथ मिलकर राष्ट्र में रहते हैं और जिस प्रकार जल में के अनेक प्रवाह नदियों के रूप में मिलकर समुद्र में एक रूपता प्राप्त करते हैं, उसी प्रकार राष्ट्रीय जन जीवन की अनेक विधा विधा मतलब विधियाँ राष्ट्र संस्कृति में समन्वय प्राप्त करते हैं और समन्वय युक्त जीवन का राष्ट्र सुखदायी रूप है। अब यहाँ से आपके पाँच प्रश्न बनेंगे। सबसे पहला प्रश्न क्या बनेगा? प्रस्तुत गद्यांश के पाठ एवं लेखक का नाम लिखिए। दूसरा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तीसरा है प्रस्तुत अनुच्छेद के अनुसार जंगल में क्या क्या मिलता है। चौथा है जल प्रवाह नदी के रूप में किस में किससे मिलता है और राष्ट्रीय जीवन की अनेक विधियाँ राष्ट्रीय संस्कृति में क्या प्राप्त कर रही हैं। उसके बाद अथवा में वो नहीं आ रहा है तो आप इसका प्रश्न जो यहाँ पे मैंने दिया है भैया आल्ट वालों के लिए ये सॉल्व कर सकते हैं। नए शब्द, नए मुहावरे और नई रीतियों के प्रयोगों से युक्त भाषा की व्यवहारिकता प्रदान करना ही भाषा में आधुनिकता लाना है। अच्छा, यहाँ पे मैं थोड़ा बता दूँ यार, चलो इसमें बता देते हैं। यहाँ पे भाषा शब्द आया है तो ये कहाँ से लिया गया है? भाषा और आधुनिकता से लिया गया है, जिसके लेखक डॉक्टर कौन है? वासु प्रोफेसर सुंदर रेड्डी हैं। भाषा में आधुनिकता लाना है, दूसरे शब्दों में केवल आधुनिक युगीन विचारधाराओं के अनुरूप नए शब्दों के गढ़ने मात्र से ही भाषा का विकास नहीं होता, वरन नए पारिभाषिक शब्दों को एवं नूतन शैली प्रणालियों को व्यवहार में लाना ही भाषा को आधुनिकता प्रदान करना है। पहला है प्रस्तुत गद्यांश के पाठ एवं लेखक का नाम लिखिए। दूसरा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तीसरा है किन किन के प्रयोगों से भाषा आधुनिक बनती है। चौथा है भाषा का विकास कब नहीं होता। और पांचवा है नए शब्द गढ़ने मात्र का क्या तात्पर्य है, आपको अर्थ स्पष्ट करना। तो ये आपको करना। उसके बाद आपका जो साहित्यिक हिंदी आल्ट वालों के लिए आएगा सर जी, वो आएगा यहाँ पे क्या पद्यांश। कल से आपको मिलेगा एक बैच आ रहा है एप्लीकेशन पे, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, अगर नहीं किए हैं तो ना उसी सब कुछ मिलेगा। हालाँकि आने वाली वीडियोस में सब कुछ जानकारी देंगे। तो यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर चार है, पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दी लिखिए। दस नंबर का है, क्या है? नील परिधान भी सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग खिला हो जो बिजली का फूल, मेघवन बीच गुलाबी रंग, ओह वह मुख पश्चिम के बीच जब घिरते हो घनश्याम, अरुण रवि मंडल उसको भेद दिखाई देता हो छवि धाम। सबसे पहला।
पहला यहाँ पे आपका प्रश्न है, प्रस्तुत पद्यांश के पाठ और कवि का नाम लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। मेघवन बीच गुलाबी रंग में कौन सा अलंकार है? नीले वस्त्र में लिप, लिपटी नायिका की छवि कैसी दिख रही है? और परिधान और मृदुल शब्द का अर्थ बताइए। वो नहीं आ रहा है तो अथवा में आप ये कर सकते हैं, इसमें क्या करना है आपको ध्यान दीजिएगा। इस धारा सा ही जग का क्रम शाश्वत, इस जीवन का उद्गम शाश्वत है, गति शाश्वत संगम शाश्वत नभ का नीला विकास शाश्वत रास शशि का रजत हाथ शाश्वत लघु लहरों का विलास है जग जीवन के कर्णधार चीर जन्म मरण के आर पार शाश्वत जीवन नौका विहार मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान जीवन का यह शाश्वत प्रमाण करता मुझको अमृतदान। और यहाँ पे आपके प्रश्न है पांठू, क्या क्या है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। प्रस्तुत पद्यांश के पाठ एवं कवि का नाम लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। नाव की गति को देखकर कवि के मन में कैसे विचार आ रहे हैं, कवि के अनुसार जीवन में क्या शाश्वत है, ठीक है ना। और इस धा, धारा सा जग का क्रम में कौन सा अलंकार। फिर यहाँ पे आपके लेखक और कवि का साहित्यिक परिचय आएगा। सबसे पहले लेखक में वासुदेव अग्रवाल, पंडित दीनदयाल उपाध्याय और प्रोफेसर सुंदर रेड्डी हैं। जब हम सर सॉल्व कराएंगे ना उसमें सबका सोल्यूशन मिल जाएगा, परेशान मत होना। कवि में सर जयशंकर, रामधारी सिंह दिनकर और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला है। चलिए कोई बात नहीं। फिर कहानी के तत्व के आधार पर पंचलाइट और बहादुर कहानी की समीक्षा कीजिए अथवा करनासा की हार कहानी के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए। तो ये आपके पेपर में आने वाला है। जब हम लोग सर सॉल्व करेंगे ना तो सब कुछ उसी में कर लेंगे, परेशान मत होइएगा। उसके बाद स्वपरित खंड काव्य आएगा। रश्मि रथी खंड काव्य के आधार पर प्रधान पात्र के चरित्र पर प्रकाश डालिए। फिर यहाँ पे स्वर्ण कुमार मुक्ति यज्ञ, त्याग पथी, सत्य की जीत, आलोक वृत्त। तो ये आपके सर क्या है, ये आपके जिले के अनुसार आएगा, तो आप अपने जिले के अनुसार इसको तैयार करिएगा, समझ आ रहा है सर। उसके बाद आपका संस्कृत का गद्यांश आएगा जिसका संदर्भ और हिंदी व्याख्या करना रहेगा। संस्कृत वाले यार खुद से कर लेना, ठीक है ना। जैसे युवक मालवी, तो ये आपको खुद से कर लेना है, गद्यांश पद्यांश आपका आएगा, बाकी हम सॉल्व करा देंगे। अब आने वाली वीडियोस जो रहेगी सर इसका सोल्यूशन ही मिलेगा आपको, परेशान नहीं होना है। उसके बाद आपके दो संस्कृत में उत्तर लिखना है, जैसे संस्कृत साहित्य से प्रमुखा कवयः के सन्ति, किम धनम सर्वप्रधानम, ज्ञानमय प्रदी प्रदीपः केन प्रज्वलित अदिलीपः कस्य प्रदेशस्य, हाँ राजा आसीत। उसके बाद आपका रस छंद अलंकार सेम टू सेम आने वाला है, जो सामान्य हिंदी का आता है वही साहित्यिक हिंदी का आएगा। श्रृंगार रस अथवा करुण रस की परिभाषा लिखकर उदाहरण दीजिए। श्लेष अलंकार, दृष्टांत अलंकार परिभाषा लिखकर उदाहरण दीजिए। चौपाई छंद, दोहा छंद की परिभाषा इससे सहित उदाहरण दीजिए। उसके बाद निबंध लेखन आएगा। बेरोजगारी, सर्वधर्म समभाव, किसी मेले का आंखों देखा वर्ण, गोस्वामी तुलसीदास, नौ नंबर का ये भी रहेगा। उसके बाद यहाँ पे संधि विच्छेद आएगा। पावक का संधि विच्छेद क्या है?
प्रेजते का संधि विच्छेद क्या है, पुस्तकालय का संधि विच्छेद क्या है। फिर आपको समास विग्रह करना है, जैसे दशानन का हो गया, कृष्ण सर्प का हो गया, प्रत्येक का हो गया, ये है आपका। उसके बाद आपका आएगा भैया पत्र लेखन। देखिए बैंक के खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को पत्र लेखन लिखिए, आठ नंबर का आता है। साहित्यिक हिंदी में आठ नंबर का आता है, सामान्य हिंदी में छह नंबर का आता है। अथवा में शहर में फैली संक्रामक बीमारी की तरफ जिलाधिकारी का ध्यान आकर्षित करने के लिए एक आवेदन पत्र लिखिए। फिर यहाँ पे आपका धातु योग प्रत्यय का योग स्पष्ट करना है एक एक नंबर के, ये सब आपके आने वाले पेपर में, बस खत्म है। ये रहा आपका साहित्यिक हिंदी का सर पेपर आने वाला, तो इसको आप तैयार कर लीजिएगा। और आने वाले दिनों में सर हम इसका पूरा पूरा सोल्यूशन प्रोवाइड करवा देंगे, आप बिल्कुल चिंता मत करिएगा, परेशान नहीं होना सर, जस्ट चिल यार, बाकी आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, मैं पूरा साहित्यिक हिंदी सर तैयारी करवा दूंगा आपका, आल्ट वोल्ट वालों का इंग्लिश उंग्लिश सब मिल जाएगा, आप टेंशन ना लो। और जो आपका सब्जेक्ट है आप कमेंट बॉक्स में छापिए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।